नमस्कार दोस्तों दोस्तों आजी वीडियो में बात करने मुट हूँ कि आप अपनी इस्टागराम को हमयशे के लिए डिलीट कैसे कर सकती हो गाइस बहुत सिंपल सा स्टयप है आप यहाँ मेरी Josh policy स्क्रीन पर देख सकते हूँ सबसे पहले आपको अपने इस्टेग्राम को ओपन कर लेना है ओपन करने के बाद गाईस आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजाएगा यहाँ पर आपको सबसे नीचे राइट सैड में आपको अपनी फ्रोफाइल दिखेगे आपको इस पर टाइप करना है आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजएगा अब यहाँ पर आपको उप्षन मिलेगा सबसे उपर राइट साइड में थ्री लाइन्स आपको इस पर टाइप करना है फिर आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आजएगा यहाँ पर आपको option मिलेगा, setting and activity, यहाँ पर आपको option मिलेगा, account center आपको इस पर type कर देना है, type करने के बाद account center में आप आ जाएगे, यहाँ पर आपको option मिलेगा, थोड़ा से नीचे चले जाना, यहाँ पर आपको option मिलेगा, personal detail आपको इस पर type करना है, type करने के बाद आपके सामने यहां पर personal detail का option आ जाएगा यहां पर आपको option मिल जाएगा contact info यहां पर आपको अपनी gmail या phone number दिख जाएगा नीचे date over और यहां पर आपको सबसे नीचे option मिलता है account ownership and control आपको इस पर type करना है यहां पर आपके सामने कुछ इस तरह का interface आजाएगा account ownership and control यहां पर आपको option मिलता है deactivation आपको इस पर type करना है type करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का interface आजाएगा यहां पर आपको अपना Instagram या Facebook का account दिख जाएगा जैसे मुझे Instagram का account delete करना है इसके लिए मैं यहां पर type करूँगा आपके सामने कुछ इस तरह interface आजाएगा deactivating और deleting your Instagram account यहां पर आपको दो option मिलता है deactivate account delete account अगर आप अपने account को deactivate करना चाहते तो आपको पहले वला option select कर लेना है अगर आप अपने Instagram को permanently delete करना चाहते तो आपको option मिलेगा delete account आपको select कर लेना है और continue पर click कर देना के सामने कुछ इस तरह का interface आजाएगा deleting your Instagram account यहां पर आपको एक region select कर लेना है मैं यहां से select कर लेता हूं create a second account इस पर type कर देना और आपको continue पर click कर देना यहां पर फिर से आपको continue पर click कर देना है कि यहां पर आपको अपने Instagram का password डाल देना है मैं यहां से डाल देता हूं password डालने के बाद आपको continue पर click कर देना है कि यहां पर आपके सामने कुछ इस तरह का interface आजाएं confirm permanently account delete यहां पर आपको option मिलेकर delete account का आपको इस पर type कर देना है कि गाइस आप यहां पर देख सकते हो मेरा account यहां से permanently delete हो चुक है मैं यहां से एक बार चेक कर ले तो यहां पर click करेंगे गाइस आप यहां पर देख सकते हो मेरा account यहां से permanently delete हो चुक है गाइस बहुत ही असानी से आपको अपने account को हमेशा के लिए delete कर सकते हो गाइस वीडियो अच्छी लेगी हो तो चैनल को like और subscribe जरूर कर देना हिए आपको यहां से डाइस वीडियो आपको भ्यां हो और तो प्या जफ़त ही हो फिंग कर सकते हो तो क्रаче काई ऊफ्प